पहला लॉकडाउन लगा था उस वक्त हमने इंट्रव्यू आपका किया था और आपने एक स्टेटमेंट दिया था जो बहुत सारे डाक्टर नो उसका उस वक्त विरोध किया था तब आपने कहा था कि कोरोना से डरने की जरुवत नहीं है अब जब दवाई आगी है तो क्या आपके प्रशने के पहले मिश्रा जी को समझाना चाहूंगा कि जैसे इसका पॉलिट से हो रहा है कि करोना कहां से आ रहा है तो मैंने मेरे एक्समेलेशन में पहले ही बताया है कि यह म्यूटेशन वेरियंट है कोई इंडिया के कॉर्णर से नहीं आ रहा है पहले तो यह करें पॉलिटेस नहीं करते वाकर जिसकी वजह से हमको समझना चाहिए कि करोना क्यों मूटेट होकर हमारे यहां बहरा है इने तो पहले जो फरस्ट वेराइट था को हमने च्टो इस तो यह बात को कोई महत्वां नहीं कि यह कुस एरिया से आ रहा आज भी बहुत सारे अस्पिटलाइजेशन की ज़़रत नहीं है बहुत सारे लोग डर से अस्पिटलाइज हो रहे हैं वैसे भी आज मैंने इतने नियूज देखे है कि एज्ड पेशन्ट भी गर में बैट कर रिकॉर हो चुके है Middle Age के patient, भी Morbid patient, भी Diabetes patient, भी Blood pressure के patient, Cancer के patient भी घर में बैठ कर record हो चुके, मगर एक समाज में करूना का जो भे है, वो भे बीमारी से बहुत जाद है, बहुत जाद है, ये भे जो है हमारी बीमारी को बढ़ा रहा है, तो पहले तो हम ये भे से दूर कैसा हूँ, यह सबसे जरूरी है हर जगह पर इसके knowledge की या तो इसके orientation का program होना बच जरूरी है हर hospital में governance होना चाहिए और जहां पर जरूरी है वहां पर hospitalization जरूरी है क्योंकि hospitalization का मतलब यह नहीं कि हमारे पास बहुत दवा हैं कोरोना के लिए limited drugs है जो हमारे पास में research होखर पिछले एक साल में आए है और वैसे last year में हम देखेंगे 22 में हमारे पास में तो drug भी नहीं था मालूम भी नहीं था, vaccine भी नहीं था आज हमारे पास में drug है वो vaccine है हम कहां पर कम गिर रहे हैं तो हम governance में कम गिर रहे हैं लोगों के acknowledgement हैं कम गिर रहे हमारी महलते जो है इसो लोकों में एक दरह से क्या बोलते कि कुछ नहीं होने वाला भी हमको कुछ नहीं होने वाला में लीडर बने वाले हैं लीडर बने हैं